पिछले साल यहां से हम लोगों ने बीजेपी को सबक सिखाया तब से ही बीजेपी डरी ही है घबराई हुई है और बेचैनी है जाहिर सी बाते होगी कि उनको चुनौती मिल रहा है और तीसरी बैठेक भी होगी बंबे में कोडिनेशन कमिटी भी बन गए पांच उसके कि पहले आर्थिक नाय तो लोगों के साथ कीजे अर बाद में बोलेंगे कि वन लीडर में नेशन वन लीडर मनेशन वन पार्टी कहां जा रहे हैं किस रहारे हैं वन डेशन वन रिलीजीन इसाब बेकार की बाते है यह तो हिंदुस्तान शोल बढ़बाद कि आज़ान इस पूरा देश का कमान तो क्या करेगा वन फ्रेंट विपक्षी एकता की तीसरी बैठक मुंबाई में संपन्व हुई देश की सियासत फिर से गर्म हो गई है वहीं पे बिहार के डिप्टी सीम तेसवी आदब वेकवर फिर से बिजेपी पP वरस्थे विखाय नजर आए उन्होंने कहा है कि हमने बिहार में पिछले साल ही बिजेपी को सबक सिखाया था जिसके बज़त से गबदा हुए है वोगेश कमीटी का फिसके जो लुकसावा चुनाम है उसमें बिजेपी को कैसे ह पहराना है तमाम जो है रनिती वो तैयार की गई है क्या कुछ कह रहे हैं बिहार के डिप्टी सीम तेस्वी आदब सबसे पहले आप वह सुने कि वही अगस्त का महीना जहां हम लोगों ने बिहार ने करके दिखाए और एक बिहार की धरती से तुरे देश बर में संदेश देन और पढ़ी खुशी की बात है कि हम लोग सब लोग दिन साथ हुए थे आटनों अगस्त को पिछले साथ बात प्रेस मिज़े के सामने हम लोग को जाकर के कहे थे कि देश में सब लोगों को साथ जोगता है और हम लोगों का पहल जो है रंग लाया है पांदे नितीश कुमार जी लालू जी लगतार प्यास करते हैं नितीश जी के साथ हम खुद सभी नेताओं से मिल लेगे और सब लोग अगरी हुए कि भैसलो अब मौका है हम सब लोगों को एक होना पड़ेगा नहीं तो देश की जंता जो है हमको माफ नहीं करें और इसी वजह से बीजिपी तभी सब्सक्राइब जब से पिछले साल यहां से हम लोगों ने बीजिपी को सबक सिखाया तब से ही बीजिपी डरी ही है घबराई हुई है और बेचैनी है जाहिर सी बाते होगी कि उनको चुनौती मिल रहा है जो जनता चाहती थे एक मजबूत विपकल्प देने का वह विपकल क्या कर दिया गया कि कौन-कौन क्या क्या होगा अब जो है कमिटी में जो भी अजिन्डा आएगा नियुदे जो लेना है वो कमिटी जो है लेगी सामुहीत रूप से सब दल के लोग जो है उसके फैसला लेंगे ने लेंगे जो उचित होगा तो एक मात्र मक्सद है यह कि अखंटा जो देश की डाइवर्शिटी है यही कुप सुर्की है जिसको लोग अलागला करना चाहते है कल भी हम कहें जो यह बात चलके आ रही है भोगा क्या नहीं होगा वो तो क्लूलेस है कोई भालत सरकार का कोई अभी तक को ऐसा कुछ आया नहीं है कि अजेंडा पार्ल ऑक्षिं से पहले वन नेशन वत इंकम हो नोगों के साथ किसे यह बहुत की बतों में कहां लगा पड़ें है कुछ अना वना है तो आभड ऱहल होनि चाहिए तो लोगों के आर्थिक नहाई कि होनी चाहिए वन नेशन वनींकम होना चाहिए लोगों के साहत Keysिव अब थे सब्सक्राइब करने के लिए और बाद में बोलेंगे कि वन लीडर वन नेशन वन लीडर वन नेशन वन पार्टी कहां जा रहे हैं वन डेशन वन रिलीजिन कि सब बेकार की बाते हैं यह तो हिंदुस्तान को बड़बाद किया जाएं सन्विधान को खतम करने का प्रयास के जा रहा है यह तो इनके मन में जो बात है वो धीरे धीरे जो है सामने आहींगे कुछने चलने वाला यह ताना शाहिद प्रकृति मांचिक प्रकृति जो है यह दिखाता है कि हम हूंगे तो हूंगे ने तो और कोई नहीं हो यह देश हमरा ऐसे तो नहीं चलाए कर देश की कुछ प्षूरीती तो है ने अगर एक हावाले देना तो राजा महराजा से हम लोग को चुटकारा मिला अंग्रेजों से चुटकारा मिला के वल मोदी जी के एक आद्वी को पूरा सक्ता देने के लिए मिला किया यही सट्तर पशेतर साथ में चाहते थे तो बहकार की बाते एक आजमी के हाथ में दे दिजे पुरा देश का कमान तो क्या करेगा वन फ्रेंड है तो सवाल ओपेंड में है कोई कोडिनेशन कमीटी बनाने में क्या चल देश की जो सन्विधान है लोगतंत्र है भाइचारा है इसको हम लोग बचाने का काम करें तो आपने साब तो पर सुना उनका कहना है कि जिस तरह से तीसरी बेटक संपन हुई तो अब बिजेपी को एक बार फिर से सबक सिखाएंगे क्योंकि बिहार से सबक तो सिखाई चुके हैं अब देश में सबक सिखाना है जनता जो चाती थी मजबूत विकल्प का तो हम लोगो करें